Hello friends, welcome to your own YouTube channel the mathemagician show. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में मैंने आ, मानू पॉलिटेक्निक entrance के बारे में आ, कुछ बातें बताई थी और जो कि लगभग सटीक पूरा परफेक्ट साबित हुआ, क्योंकि मानू पॉलिटेक्निक का फर्स्ट प्रोविजनल सेलेक्टेड लिस्ट आ चुका है और उसमें मैंने जो बातें कही थी वो सारी बातें एकदम सच साबित हुई है। आ, मैंने मोटी मोटी जो मेन जो बात बताया था कि Darbhanga में जो Admission होगा वो कितने Rank पे हो जाएगा, तो फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में मैंने बताया था कल कि दो सौ इक्यावन Rank होगा जिसका, उसका Darbhanga में Admission हो जाएगा डिज़ायर्ड इंजीनियरिंग में, यानी जो भी वो चाहते होंगे, जो भी इंजीनियरिंग में Admission लेना चाहते होंगे उसमें हो जाएगा। मैंने ये बताया था और Darbhanga में Admission हो जाएगा। तो उन सभी का जो आया है लिस्ट, तो कई बच्चे मैसेज करके बता रहे थे कि सर आपने जो बताया था वो बहुत हेल्पफुल था और वही चीज़ हो गया है। तो मैंने दो सौ इक्यावन बताया था, लेकिन लेकिन तीन सौ पचास Rank तक का वहाँ पे जो प्रोविजनल लिस्ट आया है उसमें थ्री फिफ्टी Rank जिसका है उसको भी डिज़ायर्ड मिल चुका है, प्लेस जगह भी और इंजीनियरिंग का फील्ड भी। तो इसी वजह से मेरे कई साथी भी बोल रहे थे कि इसको जो है सो M.Ed का बनाओ, M.Ed का बनाओ, है ना। और बीएड का भी बनाने के लिए कई जानने वाले लोग जो हैं वो मैसेज कर रहे हैं, फ़ोन कर रहे हैं। तो M.Ed का मैं अभी ये वाला वीडियो बना रहा हूँ और उसके बाद जो है सो आगे बीएड का जो है वीडियो मैं डालूँगा। तो शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हर Centre से कितने बच्चे ने Exam दिया है और उसके बाद कितने एबसेंट रहे हैं ये भी जान लेंगे। उसके बाद कितने Rank पर कौन सा Centre मिल जाएगा और कितने Rank वाले का First List में नाम आ जाएगा Darbhanga में और कितने Rank पर Darbhanga में Admission पॉसिबल होगा फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट के अकॉर्डिंग। तो ये सारी बातें जानने वाले हैं हम लोग। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पहले से पता है कि टोटल सीट्स कितना है, वन एटी नाइन है M.Ed में, ठीक है। और रैंक लिस्ट में कितने बच्चों ने Exam दिया है उसका रैंक लिस्ट में नाम आया है, तो वो है फोर हंड्रेड थर्टी एट, यानी फोर हंड्रेड थर्टी एट बच्चों का रैंक लिस्ट में नाम है, ठीक है। अब हम लोग जो है सो Centre वाइज जान लेते हैं कि कहाँ कितने बच्चों ने Exam दिया है और कितने एबसेंट है। इससे क्या होगा, पता चल जाएगा हमें कि हमारा Admission कौन से Centre में हो जाएगा। तो आसनसोल में ट्वेंटी थ्री यानी तेईस बच्चों ने Exam दिया था इस Centre पे। उसके बाद आते हैं औरंगाबाद, यहाँ दो कैंडिडेट थे। आजमगढ़, यहाँ एक, बेंगलुरु एक, भोपाल चार, बीदर पाँच, कटक में कोई नहीं था उसको छोड़ देते हैं। अब हम लोग Darbhanga का जानते हैं। Darbhanga 179, दिल्ली 40, 40 बच्चे यहाँ Exam दिए हैं। उसके बाद hyderabad 32, जम्मू और कड़प्पा में कोई भी कैंडिडेट नहीं Exam दिए हैं। किशनगंज, किशनगंज बिहार में 49 Candidates थे यहाँ, ठीक है। उसके बाद लखनऊ 5, नूह में कोई भी नहीं था। पटना, ये भी बिहार में है, 76, रांची 3, संभल यूपी में है 12, और श्रीनगर यहाँ 6। तो टोटल सेंटर्स पे इतने बच्चों ने Exam दिया और 89 बच्चे लगभग एब्सेंट रहे, ठीक है, जो Exam देने नहीं पहुँचे। अब हम लोग स्टेट वाइज जान लेते हैं कि किस स्टेट से कितने बच्चों ने Exam दिया है। इससे क्या होगा कि हमें पता चल जाएगा कितने Rank पे हमें कौन सा सेंटर मिल जाएगा। महाराष्ट्र, यहाँ से टोटल सिर्फ 2 कैंडिडेट ने Exam दिया है, ठीक है। उसके बाद है झारखंड, यहाँ से 3 कैंडिडेट Exam दिए हैं। उसके बाद है मध्य प्रदेश एमपी, यहाँ 4। उसके बाद कर्नाटक 6, जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ से भी 6 कैंडिडेट हैं। उसके बाद यूपी उत्तर प्रदेश, यहाँ से 18 Candidates ने Exam दिया है। वेस्ट बंगाल 23, तेलंगाना hyderabad, यहाँ से 32, दिल्ली एनसीआर, यहाँ से 40 Candidates ने Exam दिया है। और अब है बिहार, बिहार यहाँ से 304 Candidates ने Exam दिया है। टोटल सीट्स है 189 और Candidates हैं 438। भोपाल में, ठीक है, जो कि मध्य प्रदेश में सेंटर है, वहाँ 63 सीट्स हैं और Darbhanga में भी 63 सीट्स अवेलेबल हैं और hyderabad Telangana में भी 63 सीट्स हैं, सब जगह 63 सीट है। तो आप देखिए कि hyderabad से टोटल 32 Candidates ने ही Exam दिया है, तो यहाँ तो आसानी से हो जाएगा Admission, ठीक है, और यहाँ का भी हो जाएगा और इसके आस पड़ोस का जो, आ, राज्य होगा उसका भी Admission यहाँ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं भोपाल में। भोपाल से देखेंगे आप कि सिर्फ 4 Candidates ने ही Exam दिया मध्य प्रदेश से, तो ये और ये जहाँ भी सेंटर पहला दिए होंगे प्रेफरेंस तो उनका आसानी से हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इतने कम स्टूडेंट्स थे तो यहाँ हो जाएगा, चाहे Rank कितना भी उनका हो उससे कोई मतलब नहीं है। फर्स्ट प्रेफरेंस अगर दिया होगा उन्होंने तो आसानी से hyderabad में या भोपाल में Admission हो जाएगा और आस पड़ोस के राज्यों का भी बच्चे का हो जाएगा। अब बिहार में क्या है, बिहार में टोटल 304 सीट्स हैं और Darbhanga सेंटर ही है एक बिहार में, तो वहाँ जो है सिर्फ 63 सीट्स है। तो यहाँ जो है बहुत ज़्यादा भीड़ है, रश है, तो यहाँ Admission फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में कितने बच्चों का नाम आएगा और कितने Rank पे होगा उसको अब हम लोग जान लेते हैं। फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में Darbhanga उसी को अलॉट होगा जिसका Rank 107 या उससे कम होगा, चाहे वो कोई भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो, ठीक है, और उसका Rank 107 या उससे कम होगा तो उसको Darbhanga अलॉट हो जाएगा अगर उसने फर्स्ट प्रेफरेंस दिया होगा, ठीक है। लेकिन एक से ज़्यादा यानी 107 Rank से ज़्यादा वाले स्टूडेंट्स का भी नाम आ सकता है फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में। वो कैसे, अगर वो आ, किसी भी स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे, ठीक है, तो उनका नाम आ सकता है। जैसे कि ओबीसी प्लस वुमेन होगा तो उनका आ सकता है, या फिर पीडब्ल्यूडी प्लस ईडब्ल्यूएस होगा तो उनका नाम आ सकता है, या पीडब्ल्यूडी भी हो अगर तो उनका भी नाम आ जाएगा, ठीक है, ईडब्ल्यूएस प्लस वुमेन होगा तो उनका भी नाम आ सकता है। तो लेकिन 107 Rank या उससे कम होगा तो ये कंफर्म रहिए आप लोग कि उसका First List में नाम आएगा और Darbhanga अलॉट होगा अगर उसने फर्स्ट चॉइस Darbhanga चुना होगा तो। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आया तो अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उनका भी कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। Thanks for watching.